नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SSC maker के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम सामान्य विज्ञान से रिलेटेड इंपॉर्टेंट 20 क्वेश्चन डिटेल में डिस्कशन करेंगे। यह सामान्य विज्ञान सीरीज का पार्ट 114 है, जो कि आने वाले railway NTPC group D, SSC CGL, CHSL bank आदि एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। यह क्वेश्चन विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार पूछे गए तथा बार बार रिपीट होते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर एक। दोस्तों आज की वीडियो का पहला प्रश्न, वह ग्रीन हाउस गैस कौन सी है जिसे हंसाने वाली गैस भी कहा जाता है? तो दोस्तों आप बताएंगे वह green house gas nitrous oxide है दोस्तों, जिसे हंसाने वाली गैस यानी लाफिंग गैस भी कहा जाता है। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। दोस्तों पहले बात करते हैं हम ग्रीन हाउस गैसेस के बारे में। दोस्तों ग्रीन हाउस गैसें यह ग्रह के वातावरण या जलवायु में परिवर्तन और ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। इनमें सबसे ज़्यादा उत्सर्जन carbon dioxide, nitrous oxide, chlorofluorocarbon, methane, water vapour and ozone आदि करती हैं। दोस्तों बात करते हैं नाइट्रस ऑक्साइड यानी एन टू ओ के बारे में। दोस्तों नाइट्रस ऑक्साइड को लाफिंग गैस, हैप्पी गैस या इसे नॉक्स के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों इसका प्रयोग शल्य चिकित्सा में और दंत चिकित्सक इसका इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों इसको सूंघने के बाद व्यक्ति हंसने लगता है, इसलिए इसको लाफिंग गैस के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दो, वृक्षों की आयु का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा में किया जाता है? तो दोस्तों आप बताएंगे डेंड्रोक्रोनोलॉजी के अंतर्गत दोस्तों वृक्षों की आयु का अध्ययन किया जाता है। इसका ऑप्शन ठीक हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं डेंड्रोलॉजी के बारे में। दोस्तों डेंड्रोलॉजी में वृक्ष तथा झाड़ियों का अध्ययन किया जाता है, जबकि दोस्तों पोमोलॉजी में इसमें दोस्तों फलों का अध्ययन किया जाता है, जबकि दोस्तों एंथोलॉजी में इसमें पुष्पों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तीन, ब्रेड बनाने में इस्तेमाल किया जाने वाला खमीर होता है। तो दोस्तों आप बताएंगे ब्रेड बनाने में इस्तेमाल किया जाने वाला जो खमीर होता है वह किण्वन के लिए उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है, यानी ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चार, आधुनिक आनुवांशिकी का जनक किसे माना जाता है? तो दोस्तों आप बताएंगे आधुनिक आनुवांशिकी का जनक ग्रेगर जॉन मेंडल को माना जाता है, यानी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। दोस्तों ऑस्ट्रिया के ग्रेगर जॉन मेंडल को आधुनिक आनुवांशिकी का जनक माना जाता है। दोस्तों वंशगति के मूलभूत नियम सर्वप्रथम ग्रेगर जॉन मेंडल ने प्रतिपादित किए थे। इन्होंने दोस्तों मटर के पौधों पर अध्ययन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पाँच। दोस्तों प्रश्न नंबर पाँच है हमारा, निम्नलिखित में से कौन एक बोना ग्रह यानी ड्वार्फ प्लेनेट है? तो आप बताएंगे प्लूटो। दोस्तों प्लूटो एक ड्वार्फ प्लेनेट यानी बोना ग्रह है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों बोना ग्रह क्या होता है? तो आप बताएंगे एक ऐसा आकाशीय पिंड जो किसी अन्य ग्रह की परिक्रमा नहीं करता तथा ग्रह के समान बहुत से गुण प्रदर्शित करता है उसे बोना ग्रह कहा जाता है। दोस्तों प्लूटो यह हमारे सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा बोना ग्रह है। तो दोस्तों पहला सबसे बड़ा बोना ग्रह कौन सा है? तो दोस्तों आप बताएंगे हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा बोना ग्रह दोस्तों एरिस है और सेकंड स्थान पर दोस्तों हमारा प्लूटो है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर छः। दोस्तों प्रश्न नंबर छः हमारा कुष्ठ रोग यानी लेप्रोसी को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों आप बताएंगे लेप्रोसी को दोस्तों हैंसेन डिजीज के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों कुष्ठ रोग यानी लेप्रोसी को हैंसेन रोग के नाम से जाना जाता है। यह दोस्तों माइकोबैक्टीरियम लेप्री और माइक्रोबैक्टीरियम लेप्रोमेटासिस नामक जीवाणु द्वारा होने वाला डिजीज है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सात, बायोगैस का प्रमुख हिस्सा होता है। तो आप बताएंगे बायोगैस का प्रमुख हिस्सा होता है मीथेन यानी सी एच फोर जिसे मीथेन कहा जाता है, यह बायोगैस का प्रमुख हिस्सा होता है। ऑप्शन भी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों बायोगैस को गोबर गैस भी कहा जाता है। बायोगैस का उत्पादन जैव रासायनिक प्रक्रिया द्वारा होता है। दोस्तों बायोगैस का जो मुख्य घटक होता है मीथेन होता है। इसमें मीथेन की जो मात्रा होती है वह लगभग पचपन से लेकर पिचहत्तर परसेंट तक होती है। उसके बाद दोस्तों होता है कार्बन डाइऑक्साइड, इसकी मात्रा दोस्तों होती है पच्चीस से लेकर पचास परसेंट तक और शेष जो होता है वह कुछ मात्रा में होता है जैसे हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और अन्य कार्बन मोनोऑक्साइड इत्यादि। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर आठ, एक जनरेटर डैश रूपांतरित करता है। तो दोस्तों आप बताएंगे एक जनरेटर जो होता है वह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है, यानी ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों एक जनरेटर जो होता है वह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर नौ, लट्टू को घुमाना किसका एक उदाहरण है? तो दोस्तों आप बताएंगे लट्टू को घुमाना यह सेंट्रीपिटल फोर्स यानी केंद्राभिमुख बल का उदाहरण है। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दोस्तों प्रश्न नंबर दस है हमारा, क्लोरेलिन नामक प्रतिजैविक किससे प्राप्त किया जाता है? तो दोस्तों आप बताएंगे क्लोरेलिन नामक प्रतिजैविक यह दोस्तों क्लोरेलो नामक शैवाल से प्राप्त किया जाता है, यानी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। दोस्तों क्लोरेलो नामक शैवाल से क्लोरेलिन नामक प्रतिजैविक प्राप्त की जाती है। अगर हम बात करें स्पाइरोगाइरा के बारे में तो दोस्तों स्पाइरोगाइरा नामक शैवाल दोस्तों यह जल या तालाब का रेशम की इसे उपमा प्रदान की गई है। दोस्तों बात करते हैं लेमिनेरिया नामक शैवाल के बारे में। दोस्तों लेमिनेरिया नामक शैवाल से दोस्तों आयोडीन का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर ग्यारह, एक यूनिट में कितना मिलीलीटर रक्त होता है? तो दोस्तों आप बताएंगे एक यूनिट में दोस्तों रक्त जो होता है 450 एम एल होता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों एक स्वस्थ मनुष्य में जो रक्त होता है लगभग पाँच से लेकर छः लीटर तक होता है। दोस्तों रक्त जो होता है मनुष्य के शरीर में वह उसके भार का लगभग सात परसेंट होता है। दोस्तों मनुष्य के रक्त का जो प्रकृति होती है वह क्षारीय होती है तथा जो रक्त होता है वह एक संयोजी ऊतक होता है। क्या होता है दोस्तों? रक्त जो होता है संयोजी तरल ऊतक होता है। दोस्तों रक्त का जो पीएच वैल्यू होती है सेवन पॉइंट फोर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर बारह, इंफ्रारेड किरणें क्या है? तो दोस्तों आप बताएंगे इंफ्रारेड रेज जो होती हैं वह विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तेरह, बारूद में मुख्य रूप से क्या शामिल होता है? तो दोस्तों आप बताएंगे बारूद में मुख्य रूप से पोटेशियम नाइट्रेट शामिल होता है, यानी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। दोस्तों बारूद एक विस्फोटक रासायनिक मिश्रण होता है, इसे गन पाउडर या इसे ब्लैक पाउडर के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों बारूद यह मुख्य रूप से सल्फर, कोयला और पोटेशियम नाइट्रेट से मिश्रण से बनाया जाता है। दोस्तों इसमें मुख्य रूप से पोटेशियम नाइट्रेट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पंद्रह, स्टेनलेस स्टील क्या है? तो दोस्तों आप बताएंगे स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु होती है। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों स्टेनलेस स्टील एक इस्पात होता है जो कि वायुमंडल तथा कार्बनिक व अकार्बनिक अम्लों से खराब नहीं होता। दोस्तों स्टेनलेस स्टील यह साधारण स्टील, क्रोमियम तथा निकेल का मिश्र धातु होता है। दोस्तों इसमें क्रोमियम जो होता है वह पंद्रह से लेकर बीस परसेंट होता है क्रोमियम तथा आठ से लेकर दस परसेंट दोस्तों इसमें निकेल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सोलह, निम्नलिखित में से एक आग को बुझाता है। तो दोस्तों आप बताएंगे कार्बन डाइऑक्साइड यह दोस्तों आग को बुझाता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू यह ईंधन और ऑक्सीजन के बीच में संपर्क को काट देता है, जिससे दोस्तों ऑक्सीजन की कमी के कारण आग बुझ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सत्रह, दोस्तों प्रश्न नंबर सत्रह हमारा निम्नलिखित में से सल्फर का रासायनिक प्रतीक होगा। तो दोस्तों आप बताएंगे सल्फर यानी दोस्तों गंधक, इसका रासायनिक प्रतीक होता है एस, यानी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। दोस्तों सल्फर यानी गंधक यह रासायनिक अधातु तत्व होता है। दोस्तों इसका परमाणु नंबर होता है सोलह तथा इसका परमाणु द्रव्यमान होता है बत्तीस दशमलव जीरो छः। कितने दोस्तों? इसका परमाणु द्रव्यमान होता है बत्तीस दशमलव जीरो छः। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर 18, निष्क्रिय गैसों को आवर्त सारणी के किस समूह में रखा जाता है? तो दोस्तों आप बताएंगे निष्क्रिय गैसों को आवर्त सारणी के 18वें समूह में रखा जाता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों आवर्त सारणी के 18वें समूह में निष्क्रिय गैसें को रखा गया है। यह किसी भी तत्व से क्रिया नहीं करती बिकॉज इनका संयोजकता कक्ष यानी वैलेंस सेल जो होता है वो पूर्णतः भरा होता है। दोस्तों निष्क्रिय गैसें कौन-कौन सी होती है? तो आप बताएंगे दोस्तों helium, argon, neon, krypton, xenon तथा रेडॉन, यह सभी कुल छः दोस्तों निष्क्रिय गैसें यानी यह इनर्ट गैसें होती हैं। इन्हें दोस्तों नोबल गैस भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों प्रश्न नंबर 19 हमारा, मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती हैं? तो दोस्तों आप बताएंगे मानव शरीर के प्लीहा में लसिका कोशिका यानी लिम्फोसाइट सेल बनती हैं। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों लसिका कोशिका यानी लिम्फोसाइट सेल एक प्रकार के डब्ल्यूबीसी यानी श्वेत रक्त कोशिकाएं होती हैं दोस्तों, जिनका निर्माण लसिका ग्रंथियों, प्लीहा, थाइमस ग्रंथि तथा अस्थि मज्जा द्वारा होता है। लसिका कोशिकाएं दोस्तों दो प्रकार की होती है, पहले टी लिम्फोसाइट सेल, दूसरी दोस्तों B lymphocyte cell. Next question दोस्तों आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न, प्रश्न नंबर 20, निम्नलिखित में से कौन एक विद्युत का सुचालक नहीं है? तो दोस्तों आप बताएंगे निम्नलिखित में से चीनी मिट्टी के बर्तन यह दोस्तों विद्युत का सुचालक नहीं होता, यानी इसमें से विद्युत आर पार नहीं जा सकता। दोस्तों आज के वीडियो से इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते थे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है, वीडियो आपको समझ में आती है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।